हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई थिंक आप लोग अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं परवल की सब्ज़ी, परवल आलू। और ये देख सकते हैं, ये मैंने परवल पहले से वॉश करके, कट करके, धो के तलने की स्टेज पे मैंने वीडियो शूट करी है। तो ये हम तलेंगे। वैसे गाइज़ जो भी मैं रेसिपी डालती हूँ वो कोई ख़ास नहीं होती, बट सबका अपना अपना तरीका होता है बनाने का, तो इसी वजह से मैं शूट कर लेती हूँ। तो ये देख सकती हैं, मैंने आलू कट के वॉश करके रख लिए हैं और मैं इसको कैसे बनाती हूँ तो ये देखिए, ये मैं इसको अच्छे से तलूँगी। ये पतले हो जाएंगे, बिल्कुल कायदे से तल जाएंगे, छोटे छोटे से हो जाएंगे। जब हम इनको छौंकेंगे तो हम इनको ये देखिए, ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं, तल गए हैं। और अब हम आलू भी तलेंगे, क्योंकि अब हमको इसको कुकर में बनाना नहीं है, हम कढ़ाई में बनाएंगे। और इस तरह आप बनाइए, बहुत ही जल्दी बनती है सब्ज़ी ये और टेस्टी भी लगती है। और ये देखिए, आलू भी हमारे हो चुके हैं। आलू को आप अच्छे से पका सक पका लीजिए, चेक कर लीजिए कि पक गए हैं। ना भी पके तो वो कढ़ाई में पक सकते हैं। तो अब हम कढ़ाई अपनी चढ़ाई दे रही है, ये कढ़ाई हमने चढ़ा दी और इसमें हम ये मसाले ऐड करेंगे, हल्दी मिर्च, धनिया, लहसुन, प्याज, काली मिर्च और <clears throat> तेज़ पत्ता पीसने में हमने डाला है। और ये देखिए, ये प्याज हम थोड़ा सा ऐड कर रहे हैं इसमें। और ये हम सरसों के तेल में बना रहे हैं। मसाला अच्छे से आप भून लीजिए, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। और गाइज़, आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन बटन उसको प्रेस कर दीजिएगा। और ये देखिए, मसाला हो चुका है। अब हम इसमें आलू ऐड कर रहे हैं। और मसाला आप जितने अच्छे से पकाएंगे उतनी टेस्टी सब्ज़ी बनती है। और अब इसी में हम परवल ऐड कर रहे हैं। ये पहले मुझे मेरे आलू थोड़े से कच्चे थे तो इसलिए मैंने <clears throat> पानी ऐड कर दिया है। और इसको कवर करके हम थोड़ा सा पकाएंगे, जिससे आलू हमारे अच्छे से कुक हो जाए। हल्के से कच्चे रह गए थे तो मैंने सोचा पानी डाल देते हैं। तो अब लगभग पाँच मिनट हो गए हैं, तो हमारे आलू भी पक चुके हैं। तो अब हम इसमें परवल ऐड कर देते हैं। ये देखिए, ये परमल इसमें हम ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और थोड़ा सा आप इसमें अगर लुटपुटी सी सब्ज़ी खाना चाहते हैं तो पानी ऐड कर सकते हैं। और थोड़ी देर इनको कवर करके रखते हैं, जिसमें जो भी कमी हो अच्छे से मसाला उसमें पक जाए। और ये देखिए, हमारी सब्ज़ी तैयार हो गई है। बहुत ही जल्दी बनती है। कई लोग रसेदार बनाते हैं कुकर में, ऐसे ही परवल कट करके।
और ये हम सर्व कर ले रहे हैं। एक्चुअली में ये लोहे की कढ़ाई में ज़्यादा समय तक सब्ज़ियाँ रहती है तो उसका ये देखिए रेडी हमारी सब्ज़ी। तो आपको कैसी लगी सब्ज़ी? I think आपको अच्छी लगी होगी। Thank you watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.